Hello friends, कैसे हो आप सब? ठीक हो? तो आज के वीडियो में हम 5 इंग्लिश वर्ड्स के हिंदी में मीनिंग समझेंगे। ये 5 इंग्लिश वर्ड्स हैं from, bride, negotiation, sin और me too. तो इन 5 इंग्लिश वर्ड्स के आज हम हिंदी में मीनिंग समझेंगे। इन 5 वर्ड्स के हिंदी में मीनिंग समझने के बाद हम इन वर्ड्स के ऊपर सेंटेंसेस बनाएंगे, that is हम इनके एग्जाम्पल्स बनाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं इन 5 वर्ड्स के मीनिंग को समझना। तो आज का जो पहला वर्ड हम देखने जा रहे हैं वो है from. From का हिंदी में मतलब होता है से। तो कब ये सेंटेंस या कब ये वर्ड लगता है? तो फॉर एग्जांपल हम अगर ऐसा बोलते हैं कि वहाँ से ये लेके आओ या मैं वहाँ से आया हूँ, उस केसेस में हम from वर्ड का इस्तेमाल करते हैं। अगर हम उसके एग्जाम्पल्स देखें तो पहला एग्जाम्पल है bring the book from the shelf. यहाँ पे from वर्ड का यूज़ हुआ। इसका ये मतलब है कि बुक को शेल्फ से लेकर आओ। हम बोलते हैं ना, दूसरों को इंस्ट्रक्शन देते हैं, भाई ज़रा बुक को शेल्फ से ले आना, तो वहाँ पे हम से या from वर्ड का इस्तेमाल करते हैं। सेकंड एग्जाम्पल अगर देखा जाए तो हम ऐसा बोल सकते हैं I am coming from Mumbai. तो इसका ये मतलब है कि मैं मुंबई से आ रहा हूँ। तो फॉर एग्जांपल आप कहीं पर गए हो, एज अ गेस्ट गए हो, या तो फिर आप कहीं जाते हो और लोग आपसे पूछते हैं कि आप कहाँ से आए, तब उस केस में भी हम from वर्ड को सेंटेंस लगा सकते हो। Like for example I am coming from Mumbai, मैं मुंबई से आ रहा हूँ। तो सामने वाला क्या पूछ रहा होगा, where are you coming from? तो आप ऐसे बोल रहे होंगे I am coming from Mumbai. Third example अगर दूँ तो I got the advice from the doctor. इसका क्या मतलब हुआ? इसका ये मतलब हुआ कि मुझे एडवाइस मिला। गॉट किसका पास्ट टेंस होता है? गेट का। तो मुझे एडवाइस मिला, किससे मिला? तो मुझे डॉक्टर से मिला। तो यहाँ पर भी हम से वर्ड का इस्तेमाल करते हैं, तो वहाँ पर भी फ्रॉम लगेगा। सपोज आपने कुछ करना स्टार्ट किया है किसी के एडवाइस से, फॉर एग्जांपल जल्दी उठ रहे हो या तो फिर खाने से पहले कुछ और चीज़ें खाते हो, तो शायद आपको डॉक्टर ने एडवाइस दिया होगा ऐसे करने के लिए। तो उस केसेस में आप ऐसे सेंटेंस बोल सकते हो कि मुझे डॉक्टर से ये एडवाइस मिला है, तो I got the advice from the doctor. और इसका अगर लास्ट एग्जाम्पल देखा जाए तो हम ऐसा बोल सकते हैं are you from Gujarat. यहाँ पे मैंने एक क्वेश्चन पूछा हुआ है। क्या पूछा हुआ है कि क्या आप गुजरात से हैं? तो यहाँ पे भी फ्रॉम शब्द का इस्तेमाल होता है। तो आपको कई बार ऐसे क्वेश्चन तो सामने आया ही होगा, लाइक फॉर एग्जांपल आप कहाँ से हो, तो ऐसे ही लोग पूछते होंगे, गेस करते होंगे कि आप गुजरात से हो। तो ये हुआ आज का पहला वर्ड। आज का दूसरा वर्ड जो है वो हम देखेंगे वो है bride. bride का हिंदी में मतलब होता है दुल्हन, दुल्हा और दुल्हन जो शादी में है, राइट। तो उस केस में हम ये वर्ड का इस्तेमाल करते हैं bride एंड the groom. तो bride का मतलब है दुल्हन। तो उसके अगर एग्जाम्पल्स देखा जाए तो पहला example, the bride and the groom make a lovely couple.
इसका क्या मतलब हुआ? जो bride है और जो ग्रूम है उन दोनों की जोड़ी बहुत अच्छी है। फॉर एग्जाम्पल किसी की शादी में जाते हैं, अगर हमें लगता है कि दूल्हा और दुल्हन के बीच में अच्छा मैच हो रहा हो तो हम ऐसा बोलते हैं कि उनकी जोड़ी अच्छी है, तो उस केस में हम ये वर्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं, the bride and the groom make a lovely couple, right, उनकी जोड़ी अच्छी बनती है। दूसरा अगर एग्जाम्पल इसका देखा जाए तो बोल सकते हैं the bride is wearing a beautiful dress, कि जो bride है, जो दुल्हन है, उसने जो ड्रेस पहना है वो बहुत ही ब्यूटीफुल है। अगर वो लोग अच्छी तरह सज धज के आए हो तो उस केस में भी हम बोलते हैं कि वो अच्छी तरह सज धज के आए हुए हैं। तीसरा एग्जाम्पल अगर दिया जाए bride के ऊपर, the bride is from Ahmedabad and the groom is from Mumbai. तो इसका क्या मतलब है? Bride कहाँ से है, दुल्हन कहाँ से है? दुल्हन अहमदाबाद से है। यहाँ पे मैंने फ्रॉम वर्ड का इस्तेमाल किया जो हमने पहले देखा था, तो यहाँ पे bride भी आ गया और फ्रॉम भी आ गया। तो bride अहमदाबाद से है और ग्रूम यानी दुल्हा कहाँ से है? मुंबई से। तो ये जो एग्जाम्पल था उसमें दो सेंटेंसेस या दो वर्ड्स का कॉम्बिनेशन हो गया। अगर चौथा एग्जाम्पल दिया जाए तो बोल सकते हैं the bride is taller than the groom. ऐसा भी होता है, राइट। इस सेंटेंस का मतलब क्या है? तो the bride is taller than the groom, groom से भी bride लंबी है। तो हम देखते हैं कभी कभार कि bride जो दुल्हन जो होती है, दूल्हे से हाइट बड़ा उसकी ज़्यादा होती है, तो उस केस में हम ऐसे सेंटेंस का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये हुआ दूसरा वर्ड आज का। तीसरा वर्ड आज का देखते हैं, वो है negotiation. अब negotiation के दो मतलब बनते हैं। पहला मतलब जो negotiation का बनता है वो है बातचीत। तो negotiation करना यानी बातचीत करना। ऐसा आपने कई बार सुना भी होगा कि negotiation कर रहे हैं, बातचीत से ही काम सुलझा जाता है। तो उसके रिगार्डिंग एक एग्जाम्पल दे सकते हैं। पहला example, India is in negotiation with America for better trade relations. तो यहाँ पे इसका क्या मतलब है कि इंडिया किसके साथ negotiation में है? तो अमेरिका के साथ, विथ यानी साथ। तो इंडिया अमेरिका के साथ negotiation में है, किसके लिए? फॉर बेटर ट्रेड रिलेशंस, ताकि उन दोनों के बीच में जो व्यापारी रिलेशंस है वो और भी अच्छा कर सके, उसके लिए ये दो कंट्रीज negotiation में है या बातचीत में है। तो पहला एग्जाम्पल। दूसरा example, the employee is in negotiation with the HR personnel of the company. जो एम्प्लॉई है कंपनी के HR personnel, जो HR का बंदा होता है कंपनी में, उसके साथ वो negotiation में है। ऐसा भी कई बार हम बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल, कई बार लोग इंटरव्यू देने जाते हैं, वो सारे राउंड्स क्लियर कर जाते हैं, फिर लास्ट में एक HR round बचता है। कभी कभार HR round पहले भी लिया जाता है, कभी कभार लास्ट में भी लिया जाता है। तो HR round में एम्प्लॉय और कंपनी आपस में क्या कर रही होती है? नेगोशिएट कर रही होती है, यानी बातचीत कर रही होती है। तो वहाँ पे कंपनी अपने टर्म्स रखती है कि हम हमारे काम करने के तौर तरीके ऐसे हैं, और एम्प्लॉय जो है वो अपने टर्म्स बताता है कि मुझे ये चाहिए, मुझे ऐसी सैलरी चाहिए या मुझे ऐसी सुविधा चाहिए काम में। ऐसे सिचुएशन में हम इस सेंटेंस का इस्तेमाल करते हैं। तो ये हुआ दूसरा एग्जाम्पल। अब इसका जो नेक्स्ट मतलब बनता है नेगोशिएशन का वो देख लेते हैं। नेगोशिएशन, उसका दूसरा मतलब होता है मोल भाव। तो मोल भाव भी कभी कभार हम करते हैं, तो उसको हम इंग्लिश में बोलते हैं नेगोशिएशन। फॉर एग्जाम्पल, कोई भी आप शॉप में जाते हो या तो सब्ज़ी खरीदते हो, राइट, तब आप वहाँ पे मोल भाव करते हो या नेगोशिएशन करते हो ताकि थोड़ा प्राइस कम हो जाए। तो नेगोशिएशन वर्ड के दो मतलब बन जाते हैं, एक तो होता है बातचीत और दूसरा मतलब बनता है मोल भाव। चलो इसके एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। पहला example, if you want to make a bargain then you need to have negotiation skills. अगर आप बार्गेन या अगर आप मुनाफा चाहते हो तो आप में कौन सी स्किल होनी चाहिए? नेगोशिएशन स्किल होनी चाहिए, मोल भाव करने की स्किल्स होनी चाहिए। तो ऐसे केस में आप इस वर्ड का इस्तेमाल कर सकते हो। तो यहाँ पे देखें, if you want to make a bargain, अगर आपको मुनाफा करना है तो आपको क्या ज़रूरी है? What you need, you need to have negotiation skills. तो नेगोशिएशन स्किल्स का होना ज़रूरी है। इसका दूसरा एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो हम बोल सकते हैं negotiation skills is necessary for any individual. Negotiation की जो स्किल है वो किसी भी इंसान, इंडिविजुअल यानी इंसान या कोई भी एक पर्सन, क्या ज़रूरी होता है? नेगोशिएशन स्किल्स ज़रूरी होता है। आज का चौथा वर्ड देखते हैं, that is sin. सिन का मतलब हिंदी में होता है पाप। ये शायद आपको पता होगा, लेकिन अगर ना पता हो तो उसका हिंदी में मतलब होता है पाप। अगर कोई पाप कर रहा हो तो उस केस में आप इस वर्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए इसके कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। पहला एग्जाम्पल, तो पहला एग्जाम्पल मैं बोल सकता हूँ, you should remember God before committing a sin. कोई भी सिन या कोई भी पाप करने से पहले भगवान के बारे में सोचना चाहिए, रिमेंबर या याद करना चाहिए। हम अक्सर ये किसी और को बोलते हैं, एडवाइस देते हैं, क्यों तुम पाप कर रहे हो, भगवान का सोचो। तो उस केस में आप ऐसे सेंटेंस बोल सकते हो कि you should remember God before committing a sin. इसका दूसरा एग्जाम्पल देख सकते हैं, if you sin then you will go to hell, कि अगर आप पाप करोगे, if you sin then, तो आप नरक में जाओगे। इसका तीसरा एग्जाम्पल अगर देखा जाए तो बोल सकते हैं, if you are saying bad about other religions then you are committing a sin. If यानी अगर, अगर आप सेइंग यानी कहना, अगर आप बुरा कहते हो किसके बारे में, अबाउट, अबाउट यानी किसके बारे में, अबाउट अदर रिलीजन्स, दूसरे रिलीजन्स के बारे में अगर आप बुरा कहते हो तो वहां पर आप क्या कर रहे हो, एक पाप कर रहे हो। ऐसा भी हम इंग्लिश में बोल सकते हैं। तो अक्सर आजकल की दुनिया में तो आप देख ही रहे हो कि हम झगड़ा किसके लिए होता है, तो रिलीजन के नाम पे होता है, राइट। बंदा दूसरे रिलीजन्स के बारे में बुरा बोलेगा, ऐसे बंदे को आप एडवाइस दे सकते हो कि अगर आप दूसरे रिलीजन्स के बारे में बुरा बोल रहे हो तो आप एक पाप कर रहे हो। और इसका लास्ट एग्जाम्पल अगर देखा जाए तो बोलेंगे when you tell a lie then you are doing a sin.
कि अगर आप झूठ बोल रहे हो, when you tell a lie, जब आप झूठ बोल रहे हो, व्हेन यानी जब। अब व्हेन का दो मतलब होता है, व्हेन यानी कब होता है और व्हेन का मतलब जब भी होता है, तो दोनों जगह पर इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो when you tell a lie, जब आप झूठ बोल रहे होते हो तब आप क्या कर रहे होते हो, पाप कर रहे होते हो। तो यहाँ पर भी हम इस वर्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं। और आज का जो लास्ट वर्ड हम देखेंगे वो है me too. Me too का मतलब होता है मुझे भी। अब यहाँ पे आप मैं भी कभी कभार लगा सकते हो, बट इसका जनरली इसका मतलब होता है मुझे भी, me too. और एक दूसरा वर्ड भी है that is I too. इन दोनों के बीच में लोग अक्सर कंफ्यूज हो जाते हैं कि कौन सा लगाए, I too लगाए या me too लगाए। तो अब हम देखते हैं कि इन दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है। तो हम एग्जाम्पल के थ्रू ही पहले समझ लेते हैं। तो me too कब लगता है? तो me too का अगर एग्जाम्पल दिया जाए तो दो बच्चे बैठे हैं, मैं उनको पूछता हूँ do you like ice cream? तो उसमें से पहला बच्चा बोलता है I like ice cream. तो दूसरा बच्चा साथ में बोलता है me too. यानी पहला बच्चे ने बोला मुझे आइसक्रीम पसंद है, तो दूसरे ने बोला मुझे भी पसंद है। अब पसंद है पूरा नहीं बोला, सिर्फ उसने क्या बोला, मुझे भी। तो उस केस में हम me too लगाते हैं। और दूसरा वर्ड होता है I too. I too का हम कब इस्तेमाल कर सकते हैं? जब मैं भी हमें बोलना हो तो वहाँ पे हम I too लगा सकते हैं। अब फ्रेंड्स यहाँ पे ये ध्यान रखना ज़रूरी है कि मोस्ट केसेस में me too मुझे भी होता है, बट कभी कभार me too हम मैं भी के लिए भी इस्तेमाल करते हैं। और रिवर्स अगर हम I too को समझें तो I too mostly हम मैं भी के लिए इस्तेमाल करते हैं, लेकिन कभी कभार उसमें मुझे भी हम यूज़ कर सकते हैं। तो हम बोल सकते हैं कि ये दो वर्ड्स थोड़े थोड़े आपस में रिलेटेड है, राइट? बहुत ज़्यादा रिलेटेड नहीं है, बट थोड़े से केसेस में हम इसको एक की जगह दूसरा यूज़ कर सकते हैं। लेकिन ज़्यादातर हम I too कब यूज़ कर सकते हैं वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो फॉर एग्जाम्पल दो लवर्स बैठे हैं, उसमें से एक लवर दूसरे को बोलता है या बोलती है I love you, तो सामने से जो दूसरा होता है वो बोलता है I too love you. यानी यहाँ पे क्या हुआ, जब रिटर्न में हमें बोलना था तब क्योंकि जो करने वाला बंदा है, जो लव कर रहा है, वो अपने बारे में बोल रहा होता है, तो वहाँ पे जो कर रहा है उसके ऊपर ज़्यादा स्ट्रेस डालने के लिए हम वहाँ पे टू लगाते हैं। तो उस केस में हम यहाँ पे me too love you ऐसा नहीं बोल सकते। हम वहाँ पे क्योंकि हम अपने आप को ज़्यादा स्ट्रेस दे रहे हैं तो वहाँ पे हम आई को इस्तेमाल कर रहे हैं। Me too love you ऐसा हम कभी नहीं बोलते। तो जब आप एक्शन कर रहे होते हो तो वहाँ पे आई लगता है, बट जब आपके ऊपर एक्शन हो रहा होता है तो वहाँ पे आप क्या लगाओगे, मी लगाओगे। तो फ्रेंड्स ये थे आज के 5 इंग्लिश वर्ड्स जिनका हमने हिंदी में मीनिंग समझा। ये थे from, bride, negotiation, sin और me too. होप को आपको इसके मतलब पता चले होंगे। अगर आपको मतलब पता चला हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और इसे अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you for watching.